Hey coders, Rajneesh Kumar this side from Pepcoding and आज की वीडियो के अंदर जानेंगे बॉटम अप अप्रोच के बारे में। बॉटम अप अप्रोच क्या होती है और बिल्कुल लेमन लैंग्वेज में समझेंगे। अभी मैं प्रोग्रामिंग के एग्जांपल नहीं लेने वाला हूँ, मैं कुछ हाई फाई एग्जांपल लेके नहीं समझाऊंगा, क्योंकि वो आगे जाके जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो धीरे धीरे समझ में आता चला जाएगा। अभी के लिए तो बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको पता लग जाए कि ना बॉटम अप्रोच किसको कहते हैं, ताकि जब मैं आगे इन वर्ड्स का इस्तेमाल करूँ तो आपको पता हो कि यार बॉटम अप्रोच का मतलब ये होता था। ठीक है, जैसे एग्जांपल के लिए ये पार्ट थ्री है, पार्ट टू के अंदर, मतलब पार्ट टू के अंदर इसके टोटल पांच पार्ट आने वाले हैं इंट्रोडक्शन के। पांच पांच पार्ट में से दो पार्ट की वीडियो पहले डल चुकी है और वो उस, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ये जो थर्ड पार्ट है ना, इस पार्ट ये पार्ट डिपेंडेंट है सेकंड पार्ट के ऊपर, तो आपको सेकंड पार्ट देखकर आना पड़ेगा, जिसके अंदर मैंने बताया है कि टॉप डाउन अप्रोच क्या होती है। तो बॉटम अप अप्रोच के अंदर क्या होता है, ये देखिए स्क्रीन पे चलते हैं। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये जो हमारा बॉटम अप अप्रोच होता है ना, वो कुछ इस तरीके से चलता है, नीचे से ऊपर की ओर, of course bottom to up approach, इसको कहते हैं बॉटम अप अप्रोच, इसको कहते हैं बॉटम टू अप अप्रोच। अब इसमें होगा क्या, बॉटम अप्रोच में करते क्या हम, जैसे कि एक पर्सन है, उसके पास पता है क्या, एक कैमरा पड़ा हुआ है लैपटॉप का, उसके पास स्क्रीन पड़ी है लैपटॉप की, उसके पास रैम है, रोम है, प्रोसेसर है, जीपीयू है और कुछ इक्विपमेंट्स है, एक खाली सा मदरबोर्ड भी रखा हुआ है जिसके अंदर उसको असेंबल करना है, उसके पास कीबोर्ड है, बैटरी है, टच पैड है, उसके पास ये सारी चीज़ें पड़ी है। वो सोचता है कि भाई मुझे लैपटॉप डिज़ाइन करना है, तो अब वो लैपटॉप डिज़ाइन करने के लिए क्या करता है, कैमरा और डिस्प्ले को असेंबल करके सबसे पहले उसके पास छोटी छोटी प्रॉब्लम पहले से ही सॉल्व थी, उसके पास सारी इक्विपमेंट्स पहले से ही थे। वो क्या करता है, कैमरा और डिस्प्ले को असेंबल करके स्क्रीन बना देता है। तो देखा, उसके बाद दो छोटी छोटी चीज़ें पड़ी थी, उन दोनों को असेंबल करके उसने क्या करा, स्क्रीन बना दिया। फिर वो क्या करता है, रैम, रोम, प्रोसेसर, जीपीयू, इन चारों इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करके वो मदरबोर्ड क्रिएट कर देता है। ऑफकोर्स मदरबोर्ड में और भी चीज़ें लगती हैं, मान लेते हैं उसके पास वो चीज़ें थी पहले से, उन सारी चीज़ों का असेंबल करके उसने मदरबोर्ड बना दिया। तो उसने छोटी छोटे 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 पार्ट्स को कंबाइन करके एक बड़े पार्ट को डिजाइन कर दिया। सेम बॉडी में उसने क्या करा, कीबोर्ड के बॉडी के अंदर उसके पास कीबोर्ड पहले से रखा हुआ था, उसने कीबोर्ड को अटैच करा बॉडी के अंदर, टच पैड को अटैच करा बॉडी के अंदर और पीछे बैटरी लगा दी। ऑफकोर्स अभी कनेक्शन करे नहीं है, उसने बैटरी लगा दी, उसने बॉडी तैयार कर दी लैपटॉप की। और एक हिंज भी होता है जिससे स्क्रीन जो होती है लैपटॉप की, जो लोअर बॉडी के साथ अटैच हो जाते ताकि वो बंद हो पाए, उसके लिए हिंज लगता है। तो वो था उसके पास पहले से, बट उसने अभी उसको अटैच नहीं करा है, ठीक, बट बॉडी उसने तैयार कर दी। तो उसने यहाँ तक का पूरा पूरा काम कर दिया। तो उसने छोटी छोटी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते करते एक एक स्लाइटली बड़ी प्रॉब्लम बना उसने सॉल्व कर दी। अब जो स्लाइटली बड़ी प्रॉब्लम उसने सॉल्व करी है, उससे तो लैपटॉप क्रिएट हुआ नहीं, क्योंकि लैपटॉप अभी भी तीन टुकड़ों में बटा हुआ है, एक तरफ स्क्रीन रखी है, एक तरफ एक तरफ बॉडी रखी है, एक तरफ मदरबोर्ड रखा है। अब उसने क्या करा, हिंज का यूज करते हुए स्क्रीन को बॉडी से अटैच करा, जो स्क्रीन थी उसको बॉडी बॉडी से अटैच करा ताकि वो बंद हो पाए, राइट।
तो लैपटॉप को उसने हिंज के सहारे से उस बॉडी से अटैच कर दिया। अब मदरबोर्ड को उसने फिर बॉडी में अटैच करा फिर से, और सारे कनेक्शंस उसने स्टैब्लिश कर दिए, जितने भी कनेक्शन लगाने थे वो सारे कनेक्शन उसने बना दिए। इससे क्या हुआ, जो छोटे छोटे पार्ट्स वो पहले से पड़े थे ना, उससे उसने बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करी, और फिर उस बड़ी प्रॉब्लम से उसने फर्दर बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। इसको कहते हैं बॉटम अप अप्रोच, जिसके अंदर आप छोटी प्रॉब्लम से मूव करते करते बड़ी प्रॉब्लम तक जाते हो, और फाइनली इवेंचुअली एक दिन ऐसा आता है कि जब आप बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हो। इसको कहते हैं बॉटम अप अप्रोच। ठीक है, पिछली वीडियो मैंने टॉप डाउन अप्रोच बताया था, जिसके अंदर बड़ी प्रॉब्लम को छोटी छोटी प्रॉब्लम में ब्रेक करते हैं, और ऐसा करते करते एक दिन हम बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं। तो वो था हमारा टॉप डाउन, ये था हमारा बॉटम अप अप्रोच। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है, क्योंकि लेमैन लैंग्वेज के अंदर तो मैं इतना ही समझा सकता हूँ, क्योंकि अभी मैं कोड का सहारा नहीं ले सकता हूँ। कोड का इस्तेमाल कब करूँगा, जब मैं आगे की वीडियोस के अंदर क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करूँगा, तो धीरे धीरे लेवल को इंक्रीज करेंगे। तो हर क्वेश्चन में top down bottom approach बार बार मैं ये वर्ड्स का इस्तेमाल करने वाला हूँ। इसलिए इन वर्ड्स की क्लैरिटी मैं पहले ही दे देना चाहता हूँ, ताकि जब मैं इस्तेमाल करूँ तो आपको और क्लैरिटी मिले और आप, आप ना फैमिलियर रहो इन वर्ड्स से। इसलिए मैंने आपको बताया है कि टॉप डाउन बॉटम अप्रोच क्या होता है। अच्छा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैं बताऊंगा कि टॉप डाउन और बॉटम अप्रोच के अंदर डिफरेंसेस क्या होते हैं, कब कौन सा लगाना चाहिए या फिर कैसे चूज करें, इसके ऊपर थोड़ी बहुत बात करेंगे। ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, बस हल्का फुल्का ऊपर ऊपर से देखेंगे इसको। तब तक के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जाने से पहले इस वीडियो को लाइक पक्का कर देना, साथ ही साथ कमेंट करके पक्का बताना कि आपको वीडियो पसंद आ रही है नहीं आ रही। ठीक है, बस कमेंट करके पक्का बताओ, पसंद आ रही है तो लिख देना पसंद आ गया, मैं समझ जाऊंगा। ठीक है, और शेयर करना जितना हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।